बच्चो जैशी कृष्णा सिद्धी अंदी विद्या ने आपका स्वागत है तो सेकंड क्लास के बच्चो अपनी किताब का क्या नाम है गाला रिमजीम स्वादे पुस्ति का क्या है गाला रिमजीम स्वादे पुस्ति का तो बेटा इसमें हम लोगों का कोश्चन नमबर एक जागो तुम आखे खोलो या आखे खोलो का क्या अर्थ निकलता है तो आखे खोलने का मतलब जागना क्या हो गया जागना तो इसका वाकित रोग हम क्या करेंगे सुबा पढ़ने के लिए जल्दी जागना चाहिए क्या सुभा पढ़ने के लिए हमें जल्दी जागना चाहिए आखे खोलने का दूसरा अर्थ अपने शिक्षक से जानकर लिखो तो दूसरा अर्थ क्या होगा बेटा सतर्क होना सतर्क मतलब किसी चीज के लिए हम लोगों को एकदम तयार हो जाना मतलब रेडी होना उसको बोलते हैं सतर्क होना तो इसका वाक्य क्या करोगे परिक्षा पास आते ही हम पढ़ाई में सतर्क हो गए का हवा के साथ भागना मतलब उढ़ना तो क्या होगा तितली कली की खुश्बू से हवा के साथ उड़ने लगी क्या सूखी डाल पर भी कली खिल सकती है अगर नहीं तो क्यों तो इसका अंसर हम क्या लिखेंगे नहीं सूखी डाल पर कली नहीं खिल सकती क्योंकि वे सूख जाती है और जल्दी तूट जाती है क्या लिखोगे नहीं सूखी डाल पर कली नहीं खिल सकती क्योंकि वे डाल सूख जाती है और जल्दी तूट जाती है Q8. कली और फूल के बीच का अंतर बताओ तो इसका अंसर क्या लिखोगे फूल बनने से पहले ननी कली होती है और फिर कली ही में से फूल बनता है फूल बनने से पहले ननी कली होती है और फिर कली में से ही फूल बनता है कोशन नमबर नो तुमारे आसपस ऐसे कौन-कौन से फूल है जिनकी महग बहुत तेज है फूलों के नाम बताओ तो बेटा इसका क्या लिखेंगे हम आंसर गुलाब गेंदा मोग राचान दी रात की रानी आदी ती आदी फूल है कोशन नमबर दस तुमारे घर में किस किस तरह की महग आती है तो इसका अंसर क्या लिखेंगे हम बेटा धूपी अगरबती की महग मंदिर से मसालो वा तड़कों की महग रसोई घर से सेंड वा पाउडर की महग ड्रेसिंग टेबल से आती है ठीक है बेटा ये दस कोशन अपने कंप्लीट हो गए है इसको आपको अपनी कॉपी में लिखना है अब आगे देखो आगे क्या है भाशा सच्जिता तो इसमें क्या लिखा हुआ है नीचे दिये गए शब्दों का उपियों करके वाक्य बनाने है जैसे देखो बेटा ये क क्या लिखा है कली कली तो इसमें क्या लिखा है सुबा होते ही बाग में कली कली खिल गई दूसरा क्या है गली गली तितली गली गली में उड़ी दूसरा घड़ी घड़ी गर्मी में घड़ी घड़ी प्यास लगती है घड़ी घड़ी मतलब जल्दी जल्दी तीसरा घर घर होली के दिन हमने घर-घर जाकर रंग लगाया चौथा डाल डाल तो अब इसमें क्या लिखोंगे इस पेड की डाल डाल पर फूल खिले हैं पत्ता पत्ता, पेड का हर पत्ता पत्ता हरा है या पेड पर हरे हरे पत्ते लगे हैं ठीक है अब दूसरा देखो क्या लिखा है कवीता में कली भली गली ऐसे तुक्के वाले शब्द है तो हमको उससे मिलते जूलते शब्द बनाने है जैसे बोलो बोलो का हो गया खोलो और तोलो बोलो खोलो तोलो तितली मचली रंगीली तितली मचली रंगीली फिर देखो क्या डाल खाल माल बोली रोली हो ली खेलो से को टेको ठीक है इस तरह कास होगी आप आगे देखो, आगे क्या है रेखा की छित्रों को डेखा की शब्दों को यह कोश्तक में दियेगा शब्दों के साब से वाक्य प्रयोक करो जैसे देखो क्या लिखाए पेड़ की ये डाल सूख गई अपने कोष्टक में क्या लिखा है शाखा तो यह मैरे संग क्हेलो कोष्टक में लिखा है बेटा साथ तो हम क्या तुम मेरे साथ खेलो अब देखो यहां क्या है नन्नी कली सुन्दर थी तो नन्नी की जगा कोश्टक में लिखा है छोटी तो हम क्या लिखेंगे छोटी कली सुन्दर थी फिर देखो क्या लिखा गीता भली लड़की है भली की जगा क्या आजाएगा अच्छी तो हम क्या लि सुगंद तो हम क्या लिखेंगे फूल की इस सुगंद सबको भाती है ठीक है बेटा इसकी मैं ने आप लोगों को PDF भी भेजिया और आप लोगों को समझाया भी है इसलिए आपको इसको PDF में से भी देख के कर लेना है और जो भी ना समझ में आए वीडियो में से देख लेना और अपनी कॉपी में सुन्दर सुन्दर अक्षरों में आपको करना है कल हम लोग कोशिश करेंगे हो सकेगा जितना कली और तितली वाला पार्ट कल अपना कंप्लीट हो जाएगा ठीक है बेटा आज के लिए इतना है बाकी का हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में करेंगे चलो बाई जैशी प्रिशना बच्चो